हम लोगों ने यहाँ तक का जो काम है वो पूरा कर लिया था, मतलब हम लोगों ने मेन बैनर जो है वो डिज़ाइन कर लिया था। ये वाला मेन बैनर है मेरा। अभी हम लोगों को ये डिज़ाइन करना था, ठीक है। तो ये मैंने ऑलरेडी टेम्पलेट मैंने ऑलरेडी डिज़ाइन कर रखा, मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि किस तरीके से मैंने ये टेम्पलेट डिज़ाइन किया है। और जब सारे टेम्पलेट बन जाएंगे तो फिर हम लोग एक पूरा रिव्यू करेंगे कि हम लोगों ने कौन सी टेम्पलेट को, कौन से ब्लॉक को, कौन से पेज को किस तरीके से डिज़ाइन किया है। तो अभी ये वाला बैनर का जो मेन बैनर का टेम्पलेट है वो तो डिज़ाइन हो गया था, लेकिन ये वाला जो बैनर है जिसमें मेन नेविगेशन आ रहा है, इसको मैंने किस तरीके से डिज़ाइन किया वो मैं दिखाता हूँ यहाँ पर। तो इसके लिए मैं गया मैं थीम्स के अंदर और मेरी Custom Theme जो मैंने बनाई थी विला एजेंसी के नाम से, इसके अंदर टेम्पलेट फोल्डर के अंदर मीनू फोल्डर के अंदर मैं गया और यहाँ पर मैंने menu dash dash main dot H T M L dot T ये फाइल यहाँ पर मैंने बना ली है। आप देख रहे हैं ये फाइल यहाँ पर बनी हुई है, ठीक है। अभी जो यहाँ पर ये जो क्लासेस आ रही है और जो नेविगेशन आइटम आ रहा है, अगर मैं देखूंगा तो ये कुछ इस तरीके से नेविगेशन आइटम यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये इसको मैंने फिर क्या किया, ये जो क्लास मैंने बना ली, क्लास बनाने के बाद में मैंने यहाँ पे नव ये वाला जो नेविगेशन यहाँ पर मैंने नेविगेशन के लिए क्लास लगा दी, जो क्लास मुझे लगानी थी यूआई एट्रीब्यूट के अंदर वो मैंने लगा दी। और टेम्पलेट में ज़्यादा कुछ चेंज नहीं किया मैंने, सिर्फ जो एग्जिस्टिंग टेम्पलेट थी जो सिस्टम मॉडल से आती है ड्रुपल कोर के, वही टेम्पलेट मैंने यूज़ की है। सिर्फ मैंने यहाँ पर अपनी कस्टम क्लास लगाई है। और दूसरा चेंज मैंने क्या किया, दूसरा चेंज मैंने कुछ नहीं किया क्योंकि ये ये इसकी ज़रूरत मुझे नहीं है यहाँ पर, ये फॉन्ट ऑसम के लिए है तो इसको मैंने कमेंट कर दिया। ये ड्रुपल का डिफ़ॉल्ट नहीं होता है, लेकिन मैंने यूज़ किया था जो टेम्पलेट मैंने बनाई थी ये सोशल आइकॉन के लिए, वहाँ पे हमने इस चीज़ को यूज़ किया था। तो यहाँ पे हमने सीधा सीधा उस वैल्यू को प्रिंट करवा दिया और कुछ इसमें खास हमने किया नहीं है। लेकिन अभी एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ये है कि ये जो कॉन्टेक्ट अस वाला ऑप्शन आ रहा है ना, ये आप अगर आप फ्रंट एंड में देखेंगे, फ्रंट एंड मतलब अगर आप जो प्रोजेक्ट की ओरिजिनल थीम है, जो डेमो हमको दिया गया है, इसमें आप देखेंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, यहाँ पर ये इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पर है और दूसरा डिफरेंस यहाँ पर ये जो डिस्टेंस है इसका है। तो ये कुछ माइनर माइनर सी चीज़ें हैं जो हम लोग पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाने के बाद में ये जो सीएसएस के चेंजेस के फिक्सेस है वो हम लोग करेंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये जो आइकॉन यहाँ पर एक क्लास लग रही है, बेसिकली ये जो आ रहा है कॉन्टेक्ट अस, ये अगर मैं ओरिजिनल थीम की बात करूँ तो यहाँ पे कॉन्टेक्टस का कुछ आइकॉन आ रहा है और कुछ क्लासेस आ रही है। ये देखिए, ये कॉन्टेक्टस है और यहाँ पर अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पर ये एफ ए कैलेंडर करके क्लास है, इससे ये चीज़ डिफ्रेंशिएट हो रही है। तो ये हम लोग करेंगे लास्ट में जब ये पूरा फिक्सेस हो जाएगा। अभी मैंने यहाँ पर नेविगेशन को बना दिया है पूरा, लेकिन कुछ सीएसएस के चेंजेस भी है वो हमको देखना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो इतना ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है ये नेविगेशन के अंदर। तो ये जो है यहाँ एक क्लास लगी है जो कि लगी है फ्लेक्स बेस हंड्रेड परसेंट। ये क्लास किस पे लगी है? ये हेडर, मेन नेव, यूआई और नेविगेशन पे। तो अगर मैं मेरे जो ड्रुपल की थीम है उसमें मैं जाऊं तो यहाँ पर मैंने ये क्लास जो है वो वर्क नहीं कर रही है हमारी। यहाँ पर मार्जिन वाली क्लास तो वर्क कर रही है, लेकिन ये वाली क्लास हमारी यहाँ वर्क नहीं कर रही है। इसलिए क्योंकि ये क्लास हमारी वर्क इसलिए भी नहीं कर पा रही है, मुझे लग रहा है कि यहाँ पे हम लोगों ने ड्रुपल का कुछ ब्लॉक क्लासेस आ गई। या हम एक काम करते हैं, यहाँ पर हम लोग देखिए display block property on parent element, तो ये बोल रहा है कि पेरेंट एलिमेंट पे डिस्प्ले ब्लॉक प्रॉपर्टी लगी, इसलिए तो ये ड्रुपल का जो ब्लॉक डिस्प्ले ब्लॉक की प्रॉपर्टी है ड्रुपल की, उस वजह से ये नहीं चल रहा है, ऐसा सिस्टम बोल रहा है यहाँ पर। तो ये हम लोगों को देखना है, थोड़ा सा सीएसएस का प्रॉब्लम है, लेकिन हम लोग लास्ट में इन सारे माइनर फिक्सेस को हम करेंगे। अभी इसके बाद हम लोग डिज़ाइन करेंगे ये वाली थीम, मतलब ये वाला ब्लॉक अभी हमको डिज़ाइन करना है ये वाला ब्लॉक। तो ये ब्लॉक तो प्योर स्टेटिक है और हम लोग यहाँ पर चाहें तो ये टेक्सोनॉमी से भी इस चीज़ को ला सकते हैं, बट ये प्योर स्टेटिक ब्लॉक है, जनरल इन्फो ब्लॉक है, तो इसको हम एज ए स्टेटिक ब्लॉक ही कंसीडर यहाँ पर करेंगे।